Welcome friends, welcome to education channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Education चैनल में। आज है सितंबर 26 और देखेंगे हम आज का Current affairs एंड एनालिसिस। बात करते हैं पहली न्यूज़ की। सबसे पहले जो साथी हमारे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे। और मैं यही बता दूं कि एक शॉर्ट वीडियो ऑलरेडी इस चैनल पे आज डाला जा चुका है और ये रिलेटेड है फेसलेस टैक्सेशन के बारे में। ये है किस तरीके से जो इनकम टैक्स है उसका असेसमेंट वो फेसलेस यानी कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से होने जा रहा है और उसकी जो अपील है वो भी फेसलेस हो चुकी है। जो असेसमेंट है वो थर्टीन्थ अगस्त को लागू हो चुका था और जो अपील सिस्टम था वो ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को लागू हो चुका है। तो उसके बारे में डिटेल मैंने बताया इस वीडियो में, क्या ये सिस्टम है, क्या क्या जो मेजर असेसमेंट और अपील में चेंजेस आने जा रहे हैं वो क्या होने वाले हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या इससे उम्मीद कर रही है इस सिस्टम को लागू करके। And this is regarding the direct taxes. उसी की तर्ज पे जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उनके बारे में क्या प्रावधान है या क्या प्लानिंग है गवर्नमेंट की, वो भी मैंने उस वीडियो में बताया है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपकी लाइफ से जुड़ा हुआ है। Because मोर और लेस हम सभी कोई ना कोई प्रकार का टैक्स पे करते हैं। काफ़ी लोग इनकम टैक्स पे करते हैं जिनकी इनकम है, और इनडायरेक्ट टैक्स तो ऑलमोस्ट हर चीज़ पे आपको पे करना पड़ता है। तो उस वीडियो को देखेंगे तो मेजर चेंजेस आपको मालूम चलेंगे। शॉर्ट वीडियो आज मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। नाउ हम बात करेंगे आज के केस की, आज के जो पहला Current affairs है। ओके, तो ये Current affairs भी टैक्सेस से रिलेटेड है। सो ये है वोडाफोन का केस था। क्या केस था मैं बता देता हूँ। 2007 में वोडाफोन ने डील की थी, हच कंपनी हुआ करती थी उस समय, उसके साथ में 11 बिलियन डॉलर की डील हुई थी। और उसके बाद में क्या हुआ था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि 3.79 बिलियन डॉलर जो टैक्स है वो पे करना पड़ेगा वोडाफोन को इस डील पे। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये हुआ कि इसको चैलेंज किया। किसने चैलेंज किया? वोडाफोन कंपनी ने चैलेंज किया। ये Holland based, Netherland based company है। और 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने रूल किया टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर यानी वोडाफोन के फेवर में। काफ़ी बड़ा अमाउंट था ये, 3.7 बिलियन डॉलर, बहुत बड़ा अमाउंट है। 27,900 करोड़ रुपीस होते हैं ये। उसके बाद में जो गवर्नमेंट ने एक नया टैक्स रूल इसमें चेंज किया और उसमें ये कहा रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन की बात कही। रेट्रोस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन क्या होता है कि आप पीछे जाके भी किसी डील, जो कोई डील हुई है या कोई प्रॉपर्टी है उसके ऊपर आप टैक्स लगा सकते हैं। सो, उसके तर्ज पे फिर से टैक्स क्लेम किया गया वोडाफोन पे ऊपर, लेकिन वोडाफोन के द्वारा इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन को उस, उसमें गए ट्रिब्यूनल में और इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल में अपने केस को जीत लिया। 2014 में ये केस गया था वहाँ पे और जो ट्रीटी है, जो बिजनेस अंडरस्टैंडिंग है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, उसके तहत ये जो प्राइस था, ये जो टैक्सेस पे करने थे, उसको ओवर रूल कर दिया गया है। इंडिया की क्या पोजीशन है? इंडिया की पोजीशन ये है कि इंडिया ने कहा है कि इस जजमेंट को स्टडी करेंगे and then they will see what to do next. So this is a very important judgment और इसमें इकोनॉमी से संबंधित, टैक्सेशन से संबंधित इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो शॉर्ट में मैंने आपको बता दिया। Okay, now next is this is short news. जो लेजेंडरी प्लेबैक सिंगर है एस पी बालासुब्रमण्यम सुब्रमण्यम, uh, ये इनकी डेथ हो गई है। और मेजर uh, क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है, ये है कि पद्मश्री इनको मिला था 2001 में और पद्म भूषण भूषण मिला था 2011 में। So this is two important facts. बाकी ये ग्रेट सिंगर रहे हैं, बाकी आप फैक्ट्स आप पढ़ सकते हैं। जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट था मैंने वो बता दिया, पद्मश्री और पद्म भूषण 2011 में। नेक्स्ट इज बिहार पोल से संबंधित है। बिहार पोल्स की जो डेट्स हैं वो अनाउंस कर दी गई है, अक्टूबर 28, नवंबर 3, नवंबर 7 और काउंटिंग कब है, नवंबर 10 को। किसके द्वारा? Election commission of India. Chief election commissioner कौन है? सुनील अरोरा। बाकी दोनों इलेक्शन कमिश्नर कौन है वो आप कमेंट में लिखिए, और कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल है जो इलेक्शन कमीशन की पावर और उसका स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं वो भी आप कमेंट में मुझे बताइए, क्योंकि अब एग्ज़ाम आपका बिल्कुल नज़दीक है। अगर आप Upsc दे रहे हैं तो प्रीलिम्स आपका कुछ एक हफ्ते में प्रीलिम्स है आपका, तो I hope कि आपको पता होना चाहिए। नहीं तो अगर आगे की 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो यही समय है, आप जाइए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया खोलिए, भारत का संविधान, और मुझे बताइए कि इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड आर्टिकल्स कौन-कौन से हैं। ओके, नेक्स्ट will see, ये क्या है, ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको जानकारी होनी चाहिए। क्या हुआ था, ये है राजौरी डिस्ट्रिक्ट, कहाँ का, J and K, J and K, अ, अ, में वहाँ पे जो सोफियान में एनकाउंटर एक क्लेम किया गया था कि, अ, जो आर्मी है, आर्मी के साथ में एनकाउंटर हुआ है, उसमें 3 मिलिटेंट्स मारे गए हैं, ये क्लेम किया गया था। लेकिन क्या निकल के आया इसमें ये मालूम चला वो लोकल यूथ थे, गलत तरीके से उनको मारा गया है और आर्मी भी इस पे एक्शन ले रही है and police is also taking action against this people. जो भी ये संबंधित आर्मी के जवान या ऑफिसर्स थे उनको इंडक्ट किया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है ह्यूमन राइट वायलेशन तो है ही, एंड सीधे सीधे मर्डर चार्जेस इस पे बनेंगे, मर्डर का केस चलेगा। और मिसयूज़ किया गया है arm forces special power act को। मैंने बताया था कि arm forces special power act क्या है, ये एक्ट है जो कि आर्मी को नॉन जो इंसर्जेंसी एरिया है, टेररिस्ट जहाँ पे इन्फिल्ट्रेशन है वहाँ पे ऑपरेट करने के लिए कुछ स्पेशल पावर देती है, बट इसका मिसयूज़ किया गया है। So army has also said कि they are going to take stringent action against this people. Mains के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है। मेंस के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है they are showing the willingness that J and K में या किसी भी डिस्प्यूटेड एरिया में if any kind of excesses is being done by द इंडियन इंस्टीट्यूशन, चाहे इंडियन आर्मी हो, चाहे पुलिस हो, स्टेट गवर्नमेंट्स की, चाहे पैरामिलिट्री हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर वो ह्यूमन राइट्स के खिलाफ जाती है या गलत करती है तो उनके खिलाफ भी एक्शन लेने से नहीं चूकेंगे। This is what is being shown now. अगर आर्मी ने गलत किया है तो उनको भी बख्शा नहीं जाएगा and this is the message which Indian government is sending. So hopefully this will help in building the trust, क्योंकि गलत तो हुआ है लेकिन गलत के खिलाफ सज़ा देना भी इंपॉर्टेंट है। सो ये मेंस के हिसाब से मैंने आपको पॉइंट्स बता दिया कि how the government is willing to protect the rights. Now what is this? This is regarding the NDPS. अब एनडीपीएस के रिलेटेड मैंने एक ऑलरेडी uh, एक सेशन किया है और कल मैंने डाला है एनडीपीएस एक्ट, जो ड्रग्स के जो एक्ट है। सो आप देखेंगे तमाम आपके पेपर्स में, हालांकि एग्जाम से रिलेटेड नहीं है लेकिन मेंस के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये एनडीपीएस। ड्रग्स जो है मैं आपको बता दूं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि उस वीडियो को देखिए, वो डिटेल ड्रग्स एक्ट क्या होता है, क्या क्या उसमें सज़ा है, वो शॉर्ट में मैंने आपको बताया है अवेयरनेस के हिसाब से भी, और लीगल उसका जो प्रोविज़न है वो भी मैंने वीडियो में बताया है। मैं लिंक फिर से दे दूंगा। इंपॉर्टेंट क्यों है साथियों, ये समझ लीजिए जो ड्रग्स का जितना भी पैसा है, this is a black money, और ये कहाँ जाता है? ये टेररिस्ट के पास जाता है, ये जो एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं इनके पास में जाता है, ये नक्सलाइट्स के पास में जाता है। तो आप इस इसको बिल्कुल समझिए, ये जो पूरा फ्लो है इसको आपको समझना ज़रूरी है। साथ ही साथ ये पूरा पैसा, ये पूरा जो ट्रेड है ये रेगुलेट किया जाता है पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से। सो इसका क्रॉस बॉर्डर भी बहुत बड़ा इसका इम्पैक्ट है। जो भी पैसा, जो भी आप ड्रग्स खरीदेंगे, कोई व्यक्ति खरीदता है तो वो कंट्री के खिलाफ काम कर रहा है। हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस है, आप अपने खिलाफ काम कर रहे हैं, क्योंकि जो ड्रग्स के लिए आप पैसा देंगे वो कहीं ना कहीं हवाला के थ्रू चांसेस हैं कि वो टेररिस्ट तक जाएगा और हो सकता है कि बॉम्ब ब्लास्ट हो और उस बॉम्ब ब्लास्ट में आप ही मारे जाएँ जो ड्रग्स खरीद रहे हैं। तो आप इंपॉर्टेंट रखो, एक भी पैसा आप ड्रग्स की, की तरफ अगर आप दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि वो जा रहा हो, पाकिस्तान तक पहुंच रहा हो, टेररिस्ट तक पहुंच रहा हो, और वही टेररिस्ट आपकी फैमिली आपको निशाना बना सकते हैं। सो ये आपको ध्यान रहे। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है? हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक दूसरा पर्सपेक्टिव है। इस ये जो केस था, ये केस एक मैंने रखा है, इसमें ड्रग्स का एक पूरा कार्टल जाना था, कंसाइनमेंट था, वो जाना था एक जगह से दूसरी जगह। नाउ जिनको पकड़ा गया है वो ट्रक ड्राइवर है, वो गरीब ड्राइवर है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये कहा कि उनको दस हज़ार रुपये दिया गया और कहा गया कि ये ट्रक में ज़रूरी सामान है, आप हरियाणा तक इसको पहुंचा दो, दिल्ली तक पहुंचा दो। हैदराबाद से वो ट्रक चला। नाउ आप समझिए जो पकड़ा जाएगा ड्रग्स के साथ में वो कौन होगा? वो गरीब आदमी होगा, गरीब ड्राइवर होगा, इन केस अगर वो इन्वॉल्व नहीं है। तो हो क्या रहा है कि इसमें लोगों को फंसाया भी जा रहा है इस तरीके से। मैंने कल के वीडियो में यही चीज़ बताया था कि हो सकता है कि आप इन्वॉल्व ना हो, लेकिन गलती से आपके बैग में रख दिया गया है, आपके रूम में रख दिया गया, तो आप फंस सकते हैं। तो इसीलिए अवेयर रहिए, क्या कानून क्या कहता है उसकी जानकारी हरदम रखिए, और जो मैंने बताया है वो आगे भी बताते रहिए उन चीज़ों को।
नेक्स्ट क्या है, ये भी ड्रग से रिलेटेड है। किस तरीके से पुलिस वाले खुद इसमें इन्वॉल्व थे कि एक व्यक्ति पकड़ा गया ड्रग्स के साथ में, 160 केजी गांजा मैरिजुआना मिला उसको, लेकिन उन्होंने क्या किया, उससे पैसा लेके ये दिखा दिया कि उसके पास सिर्फ एक केजी ड्रग्स था नाउ, और फिर पैसा आपस में बांट लिया। नाउ आप मुझे बताइए, अगर नहीं देखा है तो कल का वीडियो देखिए और मुझे ये बताइए कि उसके पास 160 केजी ड्रग्स मिला, मैं गांजा मिला, फिर उसको ये बता दिया कि उसके पास एक ही केजी ड्रग्स है और वो व्यक्ति को अरेस्ट भी नहीं किया गया। ऐसा क्यों हुआ? क्या इसके पीछे क्या लीगल प्रोविजंस हैं? 160 केजी को 1 केजी ही क्यों दिखाया, 2 केजी क्यों नहीं दिखाया, 3 केजी क्यों नहीं दिखाया? पहला तो आप मुझे ये आंसर दीजिए, और दूसरा ये बताइए कि क्यों नहीं वो व्यक्ति जेल गया। ये मुझे दोनों चीज़ का आंसर्स आप कमेंट में दीजिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि आप चीज़ों को समझें, सिर्फ सुने नहीं, क्योंकि आपकी लाइफ से रिलेटेड है। तो आप इसका आंसर्स मुझे कल का वीडियो जो एनडीपीएस एक्ट का है उसको देख के then again you answer me this, क्योंकि मैं चाहूँगा कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको इंपॉर्टेंट नॉलेज के साथ साथ आपके लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट जानकारी आपके पास रहे। So you just answer me those two questions, it will benefit you. Now we will see the editorial, today's editorial. क्या है पहला एडिटोरियल? ये है लेबर लॉ से संबंधी। ये ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना के डाला हुआ है, जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं बता रहा हूँ। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये है, ये कह रहे हैं कि जो लेबर लॉ से संबंधित कोड्स है, जो लॉ है, कौन कौन से तीन कोड थे? Industrial relation, social security and occupational safety, health and working condition code 2020। हुआ क्या, ये 2019 में ये कोड आया था, फिर ये स्टैंडिंग कमेटी के पास गया, उन्होंने अपना प्रपोजल भेजा, फिर उसको मॉडिफाई करके 2020 में नया बिल इंट्रोड्यूस हो गया। Now what writer is saying, writer is saying कि इसमें जो प्रावधान थे 2020 वाले में 2019 से अलग थे, सो उनको भी स्टैंडिंग कमेटी से वेट करा लेना चाहिए था, पहली चीज़। सेकंड चीज़ क्या है? सेकंड चीज़ ये है कि इसमें कुछ गाइडलाइंस चेंज किए गए, जो एम्प्लॉय की हंड्रेड, हंड्रेड से बढ़ा के इसको इंक्रीज़ कर दिया गया। तो जब इंक्रीज़ कर दिया गया तो उससे जो है, जो लॉ में चेंज हुआ है तो उसको भी कंसीडर कर, करना चाहिए। ओके, सो जो उसमें चेंजेस कर दिए गए, फॉर एग्जांपल जो थ्रेशोल्ड लिमिट थी 100 से बढ़ा के 300 कर दिया गया। ले ऑफ के लिए आपको परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इन्फॉर्म करने की ज़रूरत है गवर्नमेंट को। So that are the changes which has been in calculated और इंट्रोड्यूस इनटू 2020 ड्राफ्ट। तो राइटर का ये कहना है कि उसके लिए स्टैंडिंग कमेटी जो थी उससे वेट कराना चाहिए था। उसी की तरी-, तरीके पे ये कह रहे हैं कि जो इस बार के लेबर कोड्स हैं, ये लेबर कोड्स जून 2002 की रिपोर्ट थी second national commission on labour की, उससे कहीं ना कहीं फ्लो करता है। एंड देन इसमें यह भी है कि जो इस पे कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं, फॉर एग्जांपल अनऑर्गेनाइज वर्कर्स के लिए, गिग एंड प्लेटफॉर्म वर्कर्स के लिए वो भी प्रोविज़न किए गए हैं, और सोशल सिक्योरिटी फंड के बारे में बात की गई है। तो this are the some good measures. ये मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। अगर आप वीडियो देखेंगे गिग वर्कर्स के बारे में एक अलग मैंने पूरा सेशन किया हुआ है, वीडियो बनाया हुआ है, एंड लेबर कोड्स के ऊपर अलग वीडियोस बनाया हुआ है। उसमें डिटेल मैंने समझाया है क्या क्या चेंजेस होने जा रहे हैं और क्या क्या फ़ायदे मिलने जा रहे हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स को। सो, ये वही बात करता है पूरा जो ये राइट ये एडिटोरियल है, is talking about the same thing. And एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसकी बात कर रहा है, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। ये क्या होता है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, मैं आपको ये समझा दूँ। ये एक टर्मिनोलॉजी है जिसमें जो कि यूज़ की गई है इस एक्ट में भी। ये जो कोड्स हैं इसमें, इसमें हुआ ये है कि जो रूल्स मेकिंग पावर है, काफ़ी ज़्यादा rules making power state government को दे दी गई है। ये एक्ट बहुत सारी चीज़ों पे साइलेंट रहेगा और सब्सिक्वेंट जो कानून है इससे रिलेटेड या डिटेल्स हैं वो बनाए जाएंगे उनके द्वारा। किनके द्वारा? स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा। सो स्टेट गवर्नमेंट्स उनको उनके डिटेल बनाएगी। ओके, सो वो भी एक प्रॉब्लम है कि राइटर ये कह रहे हैं कि बहुत सारी पावर अगर स्टेट गवर्नमेंट को दे दी है तो उससे भी बहुत ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आर्बिट्रेरीनेस उससे आएगा। तो फिलहाल this is the this is the fact that labour codes और तीन जो एक्ट्स हैं वो पास हो चुके हैं और उसके जो क्या क्या इफेक्ट होने वाले हैं that we will see in due course of time. Now second क्या राइटअप है? सेकंड राइटअप है ये सेसपूल। ये एक न्यूज़ आई थी कि जो सीएजी है उन्होंने ऑडिट किया है और ऑडिट में ये फाइंड किया है that finance ministry उन्होंने 40% जो सेस कलेक्शन है वो डाल रखा है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में, rather than using it और putting it into the concerned जो भी फंड बनाया गया था उसके लिए। फॉर एग्जांपल 2.7 लाख करोड़ 35 डिफरेंट सेसेस से उसको इकट्ठा किया गया, लेकिन उसके रिस्पेक्टिव फंड में ना डाल के कंसोलिडेटेड फंड में ही उसको रखा गया। फिर वो कहते हैं कि इससे जो रिवेन्यू है, भारत का जो रिवेन्यू है, फिजिकल डेफिसिट के जो नंबर्स है उन पे फ़र्क पड़ा है, एंड जिस पर्पज़ के लिए ये सेस लिए गए थे वो हेल्थ, Education, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, उन पे वो खर्च नहीं हो पाया। और फिर ये बात कर रहे हैं कि एक सेस लगा जा, लगाया जाता था वन, जिसके तहत 1.25 लाख करोड़ ऑफ सेस कलेक्ट किया गया है क्रूड ऑयल पे। तो ये जाना था oil industry development fund body बनाने के लिए, लेकिन उस पर वो खर्च नहीं हुआ है। और फिर वो बात करते हैं कि जो excise duties petrol and diesel पे लिए जाती है उसको खर्च करना था रोड इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बनाने के लिए, वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया उसी में पड़ा रहा। और फिर उसी के बाद कहते हैं कि उसी तरीके से जो जीएसटी कंपनसेशन सेस है उसका भी उसमें भी प्रॉब्लम हुई है।
बेसिकली है क्या, बेसिकली ये कहना इनका ये है कि जो सेस है, जो सेस लगाया जा रहा है उसको सही ढंग से इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल इनकम टैक्स पे, अ, 4% हेल्थ एंड Education cess लगाया गया। वो क्या हुआ, उसमें Education में तो थोड़ा खर्चा हुआ लेकिन हेल्थ में उसको बिल्कुल खर्चा नहीं किया गया। उसी तरीके से सो-, सोशल वेलफेयर सरचार्ज लगाया गया कस्टम्स पे, तो वो भी सही ढंग से खर्च नहीं हुआ। सीएजी क्या है, सीएजी पूरे फंड्स का ऑडिट करती है, एक एक पैसे का ऑडिट करती है, तो इसीलिए इतना डिटेल में आपको मैं बता भी रहा हूँ। फिर उसके बाद क्या है, ये आप समझ लीजिए कि जो स्टे गवर्नमेंट का, जो पूरी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट मिला के जो रिवेन्यू है, उस रिवेन्यू का 42% देना पड़ता है केंद्र सरकार को, किसको, राज्य सरकार को। तो अगर, अ, केंद्र सरकार को और पैसा चाहिए तो वो नए टैक्स या तो लगाए, लेकिन नए टैक्स में हिस्सा देना पड़ेगा बाकियों को भी, स्टेट्स को। तो वो क्या करती है, सेस एंड सरचार्जेस लगाती है। तो सेस एंड सरचार्ज लगाने से उसका जो शेयर आता है, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, वो उसको स्टेट गवर्नमेंट को उसका हिस्सा नहीं देना पड़ता है। सो, इसीलिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है सेस के नाम पे कृषि कल्याण सेस, सेस लगा देंगे और कोविड का जो है वो, अ, सेस, अ, लगा, लगा सकते हैं। तो इसी तरीके से सेस के माध्यम से और सरचार्जेस के माध्यम से पैसा कलेक्ट करती है। लेकिन सीएजी का ये, अ, कहना है कि जो पैसा जिस, अ, की चीज़ के लिए इकट्ठा किया गया उस पे इस्तेमाल हो। So this is regarding the CAG audit and I hope कि you know कि, अ, कौन-कौन से रेलेवेंट आर्टिकल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के जो सीएजी के फंक्शनिंग और स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है। अगर आपको मालूम है तो राइट इन द कमेंट कौन से स्ट्रक्चर से ये पावर फ्लो करता है। Next is, uh, next is another article that's related to parliamentary standing committee, और ये बात करते हैं कि किस तरीके से इंडिया में डेमोक्रेसी सेटअप हुआ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आया, फिर कॉन्स्टिट्यूशन आया, पार्लियामेंट आया। तो आई होप कि ये सब चीज़ें पता होंगी, बेसिक चीज़ें हैं। अ, सं-, संसद क्या है, संविधान क्या है, तो ये मैं आपको नहीं बताऊंगा। फिर दूसरा ये है कि, अ, ज-, उसके बाद कमेटी सिस्टम आया। कमेटी सिस्टम आया टेक्निकल इश्यूज डिस्कस करने के लिए, गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए वो बने। फिर उसमें एग्जांपल दिया है estimate committee, public accounts committee का। और फिर उसके बाद बोला है कि स्टैंडिंग कमिटीज़ के अलावा एडहॉक कमिटीज़, अ, होती हैं और जॉइंट पार्लियामेंट्री कमिटीज़ होती हैं जिसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों के मेंबर्स होते हैं। So these are the few types of committees. Basically उनका काम यही होता है कि वो जो, अ, जो भी बिल्स हैं उनको डिस्कस करे या जो भी उनको का टास्क दिया गया है, अ, फ्रॉम लोकसभा स्पीकर और चेयरमैन और जो पार्लियामेंट में डिसाइड किया गया, those all things they will take it up and they will give their recommendation, uh, to the parliament.
फिर एक आंकड़ा दे रहे हैं, आंकड़ा क्या दे रहे हैं, क्या डेटा दे रहे हैं कि जो फोर्टीन्थ लोकसभा है उसमें से सिक्सटी परसेंट ऑफ द बिल्स और फिफ्टींथ लोकसभा में से सेवेंटी परसेंट और seventy one percent of the bills वो वेट किए गए जो डिपार्टमेंटली डिपार्टमेंटल रिलेटेड जो स्टैंडिंग कमिटीज़ थे उनकी उससे। लेकिन जो सिक्सटींथ लोकसभा है उसमें सिर्फ ट्वेंटी सेवन परसेंट जो बिल्स हैं वही वेट किए गए हैं या एग्जामिन किए गए हैं स्टैंडिंग कमिटीज़ के द्वारा। सो ये कि डेटा है, अपने नोट में लिख लीजिएगा। फिर अगला क्या है, अगला ये है कि जो रेफ़र किए गए हैं, जो सेलेक्ट कमिटीज़ को जो रेफ़र किए जा रहे हैं उनमें भी अलग-अलग है। जॉइंट कमिटी, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास जो गया है वो 2015 का एक बिल था, वो गया था। और उसी तरीके से राइटर इज सेइंग कि कुछ इंपॉर्टेंट बिल्स है, फॉर एग्जांपल ये 370 क्या आर्टिकल 370 रिवोक करने वाला बिल था, ये उनका ये कहना है कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास जाना चाहिए था। और उसी तरीके से ये बेसिकली जो सुधार है उसमें उसकी बात कर रहे हैं। मेन चीज़ क्या है, मेन चीज़ ये है कि ये आप डिटेल में इसको पढ़िए। डिटेल में कहाँ से पढ़ेंगे, ये तो हमारे पास अभी शॉर्ट टाइम है, otherwise I will take another session on this committees. But Laxmikant, Laxmikant की बुक अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो एम लक्ष्मीकांत की बुक से आप इस कमेटी को पढ़िए, क्या क्या कमेटी होती है, क्या इनका प्रोविज़न है, क्या इनकी हिस्ट्री है। नहीं तो सुभाष कश्यप की आवर पार्लियामेंट है, उससे पढ़िए। दूसरी क्या चीज़ है, दूसरी ये जो फैक्ट्स हैं इसको अपने नोट्स में लिख लीजिए, जिसमें कि आप जो अच्छे काम किए गए हैं वही मेंशन करिए और जो इसमें ड्रॉबैक्स हैं एज ऑफ नाउ वो भी that also you can mention. Okay, so that's regarding the standing committees. Now this is related to international relation. किससे रिलेटेड है ये? अफगानिस्तान तालिबान डील से रिलेटेड है। This also I have covered in detail in the past, काफ़ी कवर कर चुका हूँ, but again again I will give a short information on this. क्या इन्फॉर्मेशन है? इन्फॉर्मेशन है तालिबान है, अफगानिस्तान है, यूएस है, तीन पार्टीज़ हैं अफगानिस्तान की धरती पे, लैंड पे। हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि डील हुई फरवरी में। फरवरी में क्या डील हुई अमेरिका और तालिबान में कि जो फोर्सेस है अमेरिका हटा लेगा अफगानिस्तान से एंड तालिबान वहाँ पे पीस प्रोसेस शुरू करेगा। किसके साथ में? अफगान गवर्नमेंट के साथ में। क्या है, कौन लीड कर रहा है अफगान की तरफ से? अब्दुल्ला अब्दुल्ला लीड कर रहे हैं और तालिबान की तरफ से मुल्ला घानी बिरादर ये लीड कर रहे हैं। दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि जो अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट है करंट, वो चाहती है कि डेमोक्रेसी सेटअप रहे, स्पेशल जो राइट्स हैं माइनॉरिटीज़ के, वुमेन के, वो बने रहे। तालिबान क्या चाहता है? तालिबान चाहता है इस्लामिक रूल, इस्लामिक अमीरात इन अफगानिस्तान विद शरिया लॉ, ये चाहता है। बेसिक डिफरेंस दोनों के कॉन्सेप्ट में ये है। इसको लेके क्या हो रहा है, दोहा में बातचीत हो रही है। बातचीत पिछले हफ्ते से शुरू हो चुकी है और इस बातचीत में ये डिसाइड करना है कि what will be the future of Afghanistan, whether there will be power sharing, क्या तालिबान अफगानिस्तान के बीच में पावर शेयरिंग रहेगी, अफगानिस्तान का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा, डेमोक्रेसी रहेगा, क्या रहेगा, ये सब चीज़ें हैं। और उसी उसी तर्ज पे बहुत सारी चीज़ें हैं। एंड अ, बाकी पॉइंट्स हैं जो मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। तो बेसिकली इसमें एक टाइमलाइन है कि अमेरिका जो है इसमें एग्जिट करेगा। अमेरिका में भी इलेक्शन है और उसके प्रेसिडेंट चाहेंगे कि इलेक्शन से पहले जो अमेरिकन फोर्सेस है बिल्कुल ही बाहर आ जाए and then he can declare a victory. और अगेन इसमें, अ, इंडिया का क्या स्टेक है, इसमें जितने भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं इंडिया का उन सबका स्टेक है, अ, क्योंकि जब श-, वहाँ पे जब फोर्सेस निकल जाएगी, वहाँ पे अमेरिकन फोर्सेस, अ, निकल जाएगी तो Taliban will resort to lot of violence, ऐसा प्रेडिक्ट किया जा रहा है। And through violence and through force they will try to capture the power in Afghanistan. और होगा क्या कि उसकी वजह से जो इंडिया नेबरिंग इंडिया के नेबर में नेबरहुड में बहुत बड़ा एक टेररिस्ट नेटवर्क भी खड़ा हो सकता है, जिसका कि कश्मीर और बाकी इंडियन सॉइल पे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और पाकिस्तान की जो आईएसआई है, they can also use Taliban against India, so they are the chances, that's why India security concern is there. इसीलिए हमें जानना ज़रूरी है और इस पर नज़र रखना ज़रूरी है। So that's all regarding the Doha Kabul. और डिटेल में मैंने, मैंने मार्क कर दिया है और कुछ पॉइंट्स पढ़ना हो, बट मोर और लेस मैंने आपको जो इसकी समरी है मैंने समझा दिया। And in past also I have explain it so many times, so I hope कि now you know. And मैंने इससे क्वेश्चन भी पूछ चुका हूँ मेंस का ऑन अफगानिस्तान तालिबान और इंडिया के कंसर्न क्या है। सो आई होप कि you know already. Now what's the next point. ये है एग्रीकल्चर बिल से संबंधित, तो ये मैंने ऑलरेडी इसका वीडियो बना के डाल दिया है, तो आप उसको देख लीजिए। You will get to know what position is saying, कि विपक्षी पार्टियाँ क्या चाहती है एंड सरकार क्या कह रही है, दोनों चीज़ें मैंने उसमें मेंशन कर दिया है। ओके, नाउ ये क्या है, ये है कि नेशनल मेडिकल कमीशन बनाया गया है किसकी जगह पे, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, उसकी जगह पे उसका गैजेट हो चुका है। तो ये आपको ध्यान रहे, may be it may come in prelims और some other exam. Okay, what else we have. और ये है गूगल पे, गूगल पे से संबंधित, अ, केस है। उसमें गूगल ने ये कहा है कि जो डिजिटल पेमेंट उसका एप्लीकेशन है, क्या है, गूगल पे है, उसमें क्या है, कस्टमर ट्रांजैक्शन डेटा वो थर्ड पार्टी के साथ, अ, नहीं शेयर करता है। और ये किसके गाइडलाइन है, ये गाइडलाइन है national payment corporation of India, NPCI के गाइडलाइन से। As per their guidelines they don't share data with third party. So ये भी आपको ध्यान रहे। Okay, this may be a probable prelims question. Now यहाँ पे क्या है, क्वाड। क्वाड मैं बता चुका हूँ, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया का ग्रुपिंग है और उन्होंने डिस्कशन किया है regarding what, India Indo Pacific infrastructure और फाइव जी को लेके उन्होंने डिस्कशंस उनमें हो रहे हैं। एंड, uh, जापान टोक्यो में मीटिंग्स भी होने वाली है बहुत ही जल्दी इस ग्रुप की। ग्रुप मैं बता चुका हूँ एक तरीके से बैलेंसिंग फोर्स है against China and, uh, it's a good platform for India to engage with.
और नेक्स्ट इज़ ये है faceless IT comes into operation. जो faceless income tax appeal system है वो 25 सितंबर से it has come into the use. उसके बारे में आज वीडियो मैंने ऑलरेडी डाला है, तो you can refer to that. Okay, ये यहाँ पे क्या है, जी सेवन फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने बैक किया है किसको, जो एक जी ट्वेंटी बायलैटरल डेप्ट रिलीफ है उस मैकेनिज्म को, उस इनिशिएटिव को। Now you tell me what is G seven and G twenty. आप देखिए और बताइए जी सेवन क्या है, जी ट्वेंटी क्या है। मैं ऑलरेडी पूछ चुका हूँ, but I want you to do certain research. आप मुझे बताइए जी सेवन और जी ट्वेंटी के बारे में। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, आज के एडिटोरियल और आर्टिकल्स अच्छे थे तो मैंने आपको अच्छे से उसको समझा दिया है, लेकिन हम लोग इस चैनल पे लगातार फॉलो भी कर रहे हैं इसी चीज़ को, ये जितने भी टॉपिक्स थे, तो हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको ऑलरेडी बहुत नॉलेज होगी, अभी तक हो चुकी होगी, जानकारी हो चुकी होगी अगर आप रेगुलरली सुन रहे हैं तो। और जो न्यू चीज़ें थी that I have inform you. तो that's all for today current affairs and analysis. और जो भी हमारे साथी नए जुड़े हुए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक कमेंट करें। Thank you, good bye.